हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? तो बहुत सारे लोगों का 50 आरपी कंप्लीट नहीं हुआ है बीजीएमआई के M22 royal pass के अंदर और उससे पहले ही मिशन के आगे ये मैक्सिमम रीच की प्रॉब्लम आ गई है। तो आज के वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताऊं कि आप कैसे 50 आरपी को कंप्लीट कर सकते हो या फिर ये जो मैक्सिमम रीच प्रॉब्लम आ रही है तो इसे कैसे हटाए, इसका क्या सोल्यूशन है। और उसी के साथ बहुत सारे लोग मुझे ये भी पूछ रहे हैं कि बीजीएमआई के M22 royal pass के अंदर हमें सुपर मिशन पॉइंट्स की इवेंट क्यों नहीं दिखाई दे रही। तो दोस्तों वो क्यों नहीं दिखाई दे रही या फिर वो कब तक आने वाली है, सब कुछ आपको इसी वीडियो में डिटेल में बताऊंगा, तो आप बस इस वीडियो को पूरा अंत तक देखते रहे। इससे पहले मैं शाउट आउट देना चाहूंगा जी डब्ल्यू ओम भाई को, जिसने अपने चैनल की मेंबरशिप ली है। Thank you bro, keep supporting. और दोस्तों इसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल नोटिफिकेशन भी ऑल पर सेट कर दे और एक वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सुपर मिशन पॉइंट्स के इवेंट्स के बारे में। तो दोस्तों जब भी 50 आरपी कंप्लीट हो जाती है या फिर रॉयल पास मैक्स रीच हो जाता है तो हमें सुपर पॉइंट्स मिशन नाम की ये इवेंट देखने को मिलती है। तो अभी फ़िलहाल में M22 royal pass के अंदर 50 आरपी कंप्लीट होने के बाद भी या फिर वीक 4 आने के बाद भी वो इवेंट हमें यहाँ दिखाई नहीं दे रही। तो वो क्यों नहीं दिखाई दे रही या फिर कब तक दिखाई देगी, सबसे पहले वो मैं आपको बता दूं। तो आप सभी लोगों को पता ही होगा कि अपना BGMI 90 डेज के लिए अनबैन हुआ है, तो उसी रीज़न की वजह से उन्होंने बीजीएमआई का सीज़न एक्सटेंड कर दिया है। तो यहाँ अगर आप देखोगे तो बीजीएमआई का सीज़न अभी भी 29 दिनों तक चलने वाला है, मतलब एक मंथ अभी भी बचा हुआ है। और रॉयल पास के अंदर भी उन्होंने बहुत सारे चेंजेस किए हैं, जैसे अगर आप देखोगे तो वीक 4 अनलॉक हो गया है और यहाँ आप देख सकते हो वीक 4 एंड 5 ओनली का ही ये मिशन है। और अगर आप रॉयल पास की डेट देखोगे तो रॉयल पास 13 अगस्त को ख़त्म होने वाला है। मतलब आप देख सकते हो कि अभी भी 20 दिन बचे हुए हैं M22 royal pass को ख़त्म होने में। तो इसी रीज़न की वजह से उन्होंने अभी तक ये इवेंट नहीं लाई है, क्योंकि उन्हें भी दोस्तों टाइम स्पेंड करना है, बहुत दिन बचे हैं अभी भी M22 royal pass को ख़त्म होने में। तो शायद ये दोस्तों इवेंट हमें लास्ट वीक में दिखाई दे M22 royal pass के। तो लास्ट वीक कब आने वाली है, तो वो 5 अगस्त को आने वाली है। तो 5 अगस्त के बाद दोस्तों ये इवेंट हमें देखने को मिल सकती है, या फिर इस बार वो इस इवेंट को नहीं देंगे, क्योंकि मैं आपको बता दूं बहुत सारे लोगों को पता नहीं था कि ये पेड इवेंट है। तो पिछले बार इसे कलेक्ट का ऑप्शन आया था, तो बहुत सारे लोगों ने कलेक्ट के ऊपर क्लिक किया, फिर ओके पर क्लिक किया, तो उनका फटाक से 100 यूसी चला गया और उन्हें 1000 आरपी पॉइंट्स मिल गए। तो बहुत सारे लोगों को पता नहीं था, उसी वजह से उनका स्कैम हो गया। तो शायद बीजीएमआई को भी पता होगा ऐसा हुआ होगा, तो शायद उसी रीज़न की वजह से वो ना दे, या फिर लास्ट वीक में तो वो दे ही देंगे, क्योंकि अभी भी रॉयल पास खत्म होने में टाइम बचा हुआ है। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे मैक्सिमम रीच प्रॉब्लम के बारे में। तो बहुत सारे लोगों का अभी भी 50 आरपी कंप्लीट नहीं हुआ है M22 royal pass के अंदर, और हमें ये ऐसे मिशंस के आगे मैक्सिमम रीच प्रॉब्लम दिखाई दे रही है। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि हमें क्यों दिखाई देती है। तो गाइस बीजीएमआई ने पॉइंट लिमिट लगा कर रखी है हर एक वीक की। तो यहाँ ऊपर आप देख सकते हो three three seven five slash three three seven five दिखाई दे रहा है। आपका थोड़ा कम दिखाई दे रहा होगा क्योंकि मैंने दोस्तों ईजेड मिशन लाइसेंस लिया था, उसी वजह से थोड़ा लिमिट मेरा बढ़ गया था, तो मेरा पचहत्तर से बढ़ गया था, इसी वजह से मेरे इसमें थोड़ा ज़्यादा दिखाई दे रहा है, आपके इसमें कम दिखाई दे रहा होगा। तो आपका जो भी दिखाई दे रहा है अगर दोनों सेम हो जाए तो फिर दोस्तों हमें ये इसे मैक्सिमम रीच की प्रॉब्लम दिखाई देती है। तो क्या हम इसे अनलॉक कर सकते हैं या फिर ये maximum reach problem next week जब आएगी तो क्या ये हट जाएगी? तो गाइज नहीं, ऐसा नहीं होगा क्योंकि ये बीजीएमआई ने खुद सेट करके रखी है, तो ये ऐसे ही दिखाई देगा। जब तक रॉयल पास चल रहा है तब तक दोस्तों हमें इसे मैक्सिमम रीच ही दिखाई देगा क्योंकि अपनी पॉइंट लिमिट खत्म हो गई है, तो इसका हम कुछ नहीं कर सकते। पर आप टेंशन ना लें, जिन भी लोगों का 50 आरपी कंप्लीट नहीं हुआ है M22 royal pass के अंदर, तो मैं आपको कुछ टिप्स और ट्रिक्स बताऊंगा, ये आप फॉलो करें, आपका डेफिनेटली 50 आरपी कंप्लीट हो जाएगा। तो सबसे पहली टिप है दोस्तों, आपको मेन स्क्रीन पर ये जो मिशंस दिखाई देंगे तो इसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ हमें डेली के मिशंस दिखाई देते हैं और ये पूरा दोस्तों वीकली रिफ्रेश होता है हर मंडे को। तो स्टार्टिंग में दोस्तों जब आप यहाँ आओगे तो आपको डेली लॉगिन के 10 आरपी पॉइंट्स मिलेंगे, तो ये आपको कलेक्ट करने हैं डेली के। तो आपको वीकली 70 आरपी पॉइंट्स यहाँ से मिल जाएंगे और उसी के साथ यहाँ ऊपर आपको वीकली एक्टिविटी दिखाई दे रही होगी। तो ये जो मिशंस हमें दिखाई देते हैं डेली के, ये बस हमें कंप्लीट करने हैं। इसके दोस्तों हमें ये स्टार्स मिलते हैं और जैसे हम ये स्टार कंप्लीट करेंगे तो देख सकते हो 120 पर हमें 80 आरपी पॉइंट्स मिलेंगे, फिर उसके बाद 300 स्टार पर हमें 100 आरपी पॉइंट्स मिलेंगे। मतलब टोटल आप वीकली इन डेली मिशन से ढाई सौ आरपी पॉइंट्स बढ़ा सकते हो, जिससे आपका ढाई आरपी बड़े आसानी से बढ़ जाएगा। और मैं आपको बता दूं अभी भी M22 royal pass के लिए 20 दिन बचे हुए हैं, मतलब दोस्तों 24 जुलाई को फिर से ये रिफ्रेश होगा डेली मिशंस का, फिर उसके बाद 31 जुलाई को रिफ्रेश होगा और लास्ट का 7 जुलाई, मतलब 3 वीक का दोस्तों आपको साढ़े सात आरपी यहाँ से मिल जाएगा और आपका इजीली 50 आरपी कंप्लीट हो जाएगा। अगर ये करके भी आपका 50 आरपी कंप्लीट नहीं हो रहा है तो फिर लास्ट दोस्तों आप क्रेट ओपनिंग कर सकते हो, तो आप प्रीमियम या फिर क्लासिक क्रेट को ओपन कर सकते हो, क्योंकि वहां से एक क्रेट ओपन करने के हमें 5 आरपी पॉइंट्स मिलते हैं। 50 ओपन करोगे तो 50 आरपी पॉइंट्स मिलेंगे, वैसे आप कंप्लीट कर सकते हो। तो गाइस इन टिप्स और ट्रिक्स के लिए एक वीडियो को लाइक जरूर कर देना और इसी वीडियोस देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.